न्यूट्रिशन? तो when an organism consumes solid food then it is known as holozoic mode of nutrition. Holo means होता था कंप्लीट, जोइक मीन्स होता है एनिमल्स, मतलब कि those animals in which nutrition mode is complete. तो जब हम होलोजोइक न्यूट्रिशन की बात करेंगे ना, तो होलोजोइक न्यूट्रिशन में एक सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स होता है, ठीक है। Five sequence of events work in a proper coordinative manner. तो सबसे पहला जो स्टेप होता है वो होता है आपका इंजेशन, ठीक है। बहुत सिंपल है, इसमें कुछ आपको याद नहीं रखना है। इंजेशन, इंजेशन में केवल शुरू के वर्ड पे ध्यान दो, इन मतलब कि जिस प्रोसेस से हम खाने को अंदर कंज्यूम करेंगे उसे हम बोलते हैं इंजेशन। इंजेशन के बाद जो सेकेंड स्टेज होती है वो होती है डाइजेशन। डाइजेशन में खाने को ब्रेक किया जाता है कॉम्प्लेक्स यूनिट से सिंपल यूनिट में। तीसरा जो काम होता है उसे हम बोलते हैं एब्जॉर्प्शन। जब हम प्रॉपरली डाइजेस्टेड फूड को अपने सिस्टम में एब्जॉर्ब कर लेंगे, एब्जॉर्ब करने के बाद इसका एसिमिलेशन होता है। एसिमिलेटरी पावर, अभी आपने एक वर्ड सुना था ना, तो एसिमिलेटरी पावर का दूसरा नाम क्या था? रिजर्व पावर। तो हम जो भी न्यूट्रिएंट को एब्जॉर्ब करेंगे उसमें से कंप्लीट पार्ट यूज नहीं होता, जितना यूज होगा उतना ठीक है, बचे हुए पार्ट से बॉडी को एसिमिलेट किया जाएगा और हमारे बॉडी को फॉर्म किया जाता है। और लास्ट जो इवेंट होती है that event is known as egestion. Egestion means the process by which we throw out our undigested food. जो अनडाइजेस्टेड फूड होती है उसे बॉडी से बाहर निकालने के प्रोसेस को क्या बोलते हैं? इजेशन कहते हैं। तो इंजेशन याद रखिएगा, इनटेक ऑफ फूड, जिस प्रोसेस को आप खाने को इनटेक करोगे ना उसे आप बोलते हो इंजेशन। और जिस खाने से, जिस प्रोसेस से आप खाने को बाहर करोगे, expulsion of, expulsion of undigested food, undigested food, जिस प्रोसेस से आप अनडाइजेस्टेड फूड को बॉडी से थ्रो आउट करते हो उसे हम बोलते हैं इजेशन। ये तीनों आपकी बेसिक आपकी स्टेप्स है जो कि डाइजेशन का सबसे मुख्य स्टेप होता है। डाइजेशन की डेफिनेशन कैसी होती है? The process by which we convert complex food items into their simple monomer unit. जब हम किसी कॉम्प्लेक्स फूड को उसके सिंपल यूनिट्स में कन्वर्ट करते हैं तो इसे डाइजेशन कहा जाता है। अब आपके एग्जाम में दो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, एक तो आपका होता है ह्यूमन Digestive System और दूसरा होता है आपकी अमीबा के केस में। तो पहले हम क्या करते हैं, अमीबा के केस में ही कंडीशन देख लेते हैं। तो इसको मैं आपको डायग्राम से ही दिखा रहा हूं, लैंग्वेज आपके पास नोट्स में आपको मिल जाएगी। तो अमीबा में क्या होता है ना, सबसे पहले तो याद रखना है कि अमीबा इज बेसिकली एसिमेट्रिकल, मतलब कि अब देखिए ये डायग्राम ये आपकी पूरी गोल हो गई, लेकिन बेसिकली आपको ध्यान रखना है, इसको आप ऐसा कीजिए, मैं इसे मिटा देता हूं, हम थोड़ा सा डायग्राम को ना टेढ़ा मेढ़ा करके बनाते हैं, ठीक है, नहीं तो ये शेप चेंज हो जाएगी। अच्छा ठीक है बेटा, हम समझ रहे हैं।
ये अमीबा है। सबसे पहले तो ध्यान देना है कि अमीबा जो होती है यूनिसेलुलर होती है। तो अमीबा खाने खाने से पहले ना जो सबसे पहला काम करता है कि अमीबा के सरफेस में, पूरे बॉडी लेयर में कोई एक पार्ट होता है जो थोड़ा सा प्रोट्रूड कर जाता है, मतलब कि स्वेल्ड अप हो जाता है। तो ये वाला जो पार्ट आप देख रहे हो ना, जो थोड़ा सा बाहर निकल रहा है, इस पार्ट को हम क्या बोलते हैं? स्यूडोपोडिया, स्यूडोपोडिया, ठीक है। अब इस वर्ड पे ध्यान दे दो, स्यूडो वर्ड कहीं भी लगा होता है इसका मतलब होता है फॉल्स, झूठा। और पोडिया, पोडिया मतलब होता है आपका फिट, मतलब कि फॉल्स फिट। अमीबा तो आप जानते हो कि अमीबा के केस में कोई लेग्स वगैरह पाई नहीं जाती है, तो अमीबा को मूव करने के लिए जो स्ट्रक्चर हेल्प करता है उसे हम स्यूडोपोडिया कहते हैं, which in general terms is known as false feet. अब इसके बाद क्या होगा, अमीबा के बाहर मान लेते हैं कि ये आपकी एक फूड आइटम है जो अमीबा के बॉडी के बाहर दिख रही है आपको, ठीक है, ये आपका अमीबा है। तो अमीबा का जो स्यूडोपोडिया है ना, वो क्या करता है, फूड के तरफ तुम्हारा अट्रैक्ट होता है। ये एक तरह का केमिकल क्या है, इंडक्शन है, मतलब कि केमिकल मूवमेंट है। फूड के केमिकल को देखकर अमीबा उसके तरफ मूव करेगा उसके स्यूडोपोडिया के हेल्प से। इसके बाद क्या होती है ना कि स्यूडोपोडिया जो होता है ये थोड़ा सा अंदर की तरफ आपका बैंड करना शुरू करता है, तब जाकर ये क्या बनाएगा, फूड वैक्यूल बनाएगा। और जो ये बाहर का खाना था यहाँ पर, ये खाना अब मूव करेगा और कहाँ पहुंच जाएगा, इस स्यूडोपोडिया के अंदर। अगले स्टेज में क्या होगी आपकी, इस स्यूडोपोडिया को पूरा का पूरा आपका बंद किया जाएगा, ठीक है। यहां पर ध्यान देना है कि ये जो स्यूडोपोडिया थी ये इस ढंग से पूरा एक क्लोज स्ट्रक्चर बन जाएगा और खाना इसके अंदर आ जाएगा। अब इस क्लोज स्यूडोपोडिया को हम क्या नाम दे देंगे, इसे हम नाम देंगे फूड वैक्यूल, मतलब कि खाना आपका बाहर से कहाँ आ गया, इसके अंदर आ गया। अब अंदर में तो आप समझ ही रहे हो, इसके अंदर में बहुत तरह के एंजाइम्स हैं, ये एंजाइम्स जाएंगे इस फूड वैक्यूल के अंदर में और इस फूड को क्या करेंगे, डिग्रेड करेंगे, इसको ब्रेक डाउन करेंगे। ब्रेक करने के बाद जो डाइजेस्टेड फूड होगी वो चली जाएगी अमीबा के अंदर। और अगले स्टेज में क्या होगा, अमीबा फिर से इस अनडाइजेस्टेड फूड को बॉडी से बाहर निकालने की कोशिश करेगा। तो कैसे निकालता है, पूरे के पूरे फूड वैक्यूल को ही ये थ्रो आउट कर देता है और इसके साथ जो अनडाइजेस्टेड फूड होती है वो भी आपकी बाहर निकल जाती है। तो ये जो लास्ट वाली स्टेज है ना, इसको हम बोलेंगे इजेशन। यहाँ के केस में इस जगह देखिए, अनडाइजेस्टेड फूड को फूड वैक्यूल के साथ पूरा का पूरा बाहर निकाल दिया गया, तो ये हो गया आपका इजेशन।
बीच के जो स्टेज थे, ठीक है ना, जब वो खाने को इंट्रैप कर रहा था, ये वाला जो पोर्शन है ये आपका है इंजेशन, ठीक है, ये हो गया आपकी इंजेशन, खाने को अंदर लिया गया, अंदर लेने के बाद यहाँ पर खाना क्या हो रहा है आपका, यहाँ पर इसको डाइजेस्ट किया जा रहा है। डाइजेस्ट करने के बाद फूड को एब्जॉर्ब कर लिया जाता है बाय अमीबा, और जो अनडाइजेस्टेड फूड होती है उसको हम थ्रो आउट कर देते हैं बाय इजेशन। तो दिस इज नोन एज ये आपके digestion in case of amoeba. Amoeba में आपका न्यूट्रिशन कैसे होता है तो याद रखना है होलोजोइक मोड ऑफ न्यूट्रिशन से होती है। जो पाँच स्टेज आपने पढ़ी है steps, ingestion, digestion, absorption, assimilation and egestion, ये पाँचों के पाँचों स्टेज आपके अमीबा में होते हैं। इसका लैंग्वेज पार्ट बाबू आपको नोट्स में मिल जाएगा, तो नोट्स से आप इसका लैंग्वेज देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए अब आते हैं हम लोग एक्चुअल टॉपिक में, that is human digestive system, ठीक है। तो अब इसको हम लोग डिस्कस करते हैं। तो ह्यूमन Digestive System में आगे बढ़ने से पहले सबसे पहले हम क्या करेंगे ना, देख लेते हैं कि what are the various components of human digestive system, क्या-क्या कंपोनेंट्स होते हैं। तो बेसिकली आपके डाइजेस्टिव सिस्टम में दो ही पार्ट होता है। पहला पार्ट जो होता है उसे हम बोलते हैं alimentary canal. Alimentary canal, canal मतलब समझते हो ना, कैनाल is basically a long tubular structure, लंबा सा ट्यूब के जैसा जो स्ट्रक्चर बनता है उसको हम कैनाल बोलते हैं। या फिर आप लोगों ने सोशल साइंस में, ज्योग्राफी में कैनाल सिस्टम पढ़ा भी होगा, जब हम लोग पानी को स्टोर करते हैं। तो एक हो गई हमारी एलिमेंट्री कैनल, मतलब कि लंबा हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम का जो ट्यूब होता है ना, वो होता है एलिमेंट्री कैनल। और दूसरा होता है डाइजेस्टिव ग्लैंड्स, डाइजेस्टिव ग्लैंड्स। तो इसको देखिए, मैं यहाँ पर फ्लो चार्ट बना रहा हूं, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप भी इस फ्लो चार्ट को नोट कर लीजिए, तो आपको पूरी की पूरी डाइजेस्टिव सिस्टम याद हो जाएगी कि डाइजेस्टिव सिस्टम में पाया क्या-क्या जाता है। तो सबसे पहले आते हैं फर्स्ट एलिमेंट्री कैनल में। एलिमेंट्री कैनल का जो सबसे पहला पार्ट होता है उसे हम बोलते हैं बकल कैविटी, ठीक है, क्या बोलते हैं, बकल कैविटी। इसी का दूसरा नाम होता है ऑरल कैविटी। तो हमारे पास दो नाम हो गया, बकल या फिर ऑरल कैविटी। अब क्वेश्चन आती है इसके अंदर क्या-क्या होता है, तो सबसे पहले होते हैं लिप्स। लिप्स को हम लोग टेक्निकल लैंग्वेज में बोलते हैं लेबिया, ठीक है। इसके बाद दूसरा पार्ट आपका होता है टंग, तीसरी पार्ट आपकी होती है टीथ, और चौथा पार्ट होता है आपका पैलेट। पैलेट मैं बता देता हूं आपके माउथ में कहाँ पाया जाता है। अगर हम अपने टंग को ऊपर की तरफ रोल करते हैं तो आप ऊपर का जब टच करोगे पार्ट तो कैसा अपीयर होगा, थोड़ा सा आप करके देख लो, वो आपको थोड़ा सा टाइट या सॉलिड अपीयर होता है। तो हमारे माउथ का जो छत होता है ना, मतलब कि हमारे टंग के ऊपर जो आपका माउथ का पूरा का पूरा रूफ सिस्टम है उसे हम पैलेट कहते हैं। तो ये चार पार्ट मिलकर आपका बनता है बकल कैविटी। बकल कैविटी के बाद जो दूसरी पार्ट इंपॉर्टेंट होती है वो होता है फेरिंग्स, ठीक है। अब फेरिंग्स आपको याद रखना है कि pharynx is a common passage, common passage for both, for both air and water. इसका मतलब थोड़ा समझो, जब मैं एयर बोल रहा हूं और वाटर बोल रहा हूं ना, इसका मतलब कि यहां पर दो सिस्टम एक साथ काम कर रहा है। जब तुम एयर बोलोगे मतलब कि रिस्पिरेटरी सिस्टम, और जब हम पानी पीते हैं इसका मतलब कि Digestive System. पानी तो हमारे रिस्पिरेटरी सिस्टम में जाती नहीं है, हम जब पानी पियेंगे तो वो कहाँ जाएगा, हमारे स्टोमक में। मतलब कि फेरिंग्स आपका दोनों सिस्टम के बीच का लिंक होता है, रिस्पिरेटरी सिस्टम का भी और Digestive System का भी। इसी कारण से फेरिंग्स से दोनों चीजें पास होती है। जब आप सांस लोगे तो एयर भी पास होगा, और जब आप खाना खाते समय पानी पियोगे तब वो भी पास होता है। इसलिए हम बोलते हैं pharynx is a common passage for both air and water. इसके बाद जो अगली पार्ट आपकी होती है ये होता है आपका ईसोफेगस। ईसोफेगस इसे आप जानते हैं कॉमन लैंग्वेज में हम क्या बोलते हैं, फूड पाइप, ठीक है। और ईसोफेगस से एक क्वेश्चन आपका वन मार्क्स में पूछा जाता है कि what do you mean by peristalsis, peristalsis क्या होती है, इसको हम लोग देखेंगे भी। ईसोफेगस के बाद जो अगला पार्ट होता है that part is known as stomach, ठीक है ना। स्टोमक को भी हम लोग कई पार्ट्स में ब्रेक करते हैं, लेकिन वो हायर क्लासेस में पढ़ेंगे, या सिंपली याद रखिएगा स्टोमक। स्टोमक के नीचे अगर चलोगे तो तुम्हारी हो जाएगी स्मॉल इंटेस्टाइन, ठीक है। अब जब स्मॉल इंटेस्टाइन बोलोगे तो इसमें आपको याद रखना है कि सबसे पहला पार्ट होता है स्मॉल इंटेस्टाइन का ड्यूडेनम, जेजुनम और इलियम, ठीक है। अब देखो मैं आपको एक क्वेश्चन बल बोल रहा हूं वन मार्क्स के लिए, which is the lengthiest part of human digestive system. अगर आपसे पूछा जाएगा कि हमारा Digestive System कितना लंबा होता है तो आंसर होता है आठ से साढ़े आठ मीटर। इस आठ से साढ़े आठ मीटर में साढ़े छह से सात मीटर जो होता है ना वो केवल स्मॉल इंटेस्टाइन होता है। इसका मतलब कि हमारे Digestive System का सबसे लॉन्ग पार्ट होता है स्मॉल इंटेस्टाइन। इस लॉन्ग पार्ट में भी इसमें तीन पार्ट्स होते हैं, जिसमें इलियम जो होती है सबसे लॉन्ग होती है, ठीक है ना। मतलब स्मॉल इंटेस्टाइन के केस में भी इलियम आपकी सबसे लंबी स्ट्रक्चर पाई जाएगी। इसके बाद जो आपका अगला स्ट्रक्चर पाया जाता है Digestive System में वो होता है लार्ज इंटेस्टाइन, ठीक है ना। लार्ज इंटेस्टाइन को हम एक और वर्ड से यूज करते हैं, नॉन एज कोलोन। इसी के लिए एक और वर्ड होती है आपकी कोलोन। तो लार्ज इंटेस्टाइन में याद रखना है कि आपका कोलोन पाया जाता है, ठीक है ना। इसके बाद आपकी रेक्टम पाई जाती है जहां पर अनडाइजेस्टेड फूड स्टोर होता है। फिर एनस पाया जाता है, एनस से ही आपका अनडाइजेस्टेड फूड क्या होता है, एक्सपेल आउट होता है। तो ये जो आप पूरा का पूरा सिक्स पार्ट्स देख रहे हो, ठीक है, मैं इसको थोड़ा छोटा कर रहा हूं ताकि आपको पढ़ने में एक साथ आप पढ़ पाइए। तो ये देखिए, देखिए यहां पर आप ये जो एलिमेंट्री कैनल था ना, ये एक लंबा ट्यूब जैसा स्ट्रक्चर क्या करता है, फॉर्म करता है। तो यहां से लेकर यहां तक ये जो आप पार्ट देख रहे हो, this part forms the tubular part of digestive system. अगर आप देखोगे तो आपके माउथ से लेकर बिल्कुल एनस तक क्या है, एक लंबा सा पाइप है। तो ये जो पाइप सिस्टम होता है ना, इसी को हम बोलते हैं एलिमेंट्री कैनल, जिसमें ये देख रहे हो सबसे पहला पार्ट बकल कैविटी, दूसरा पार्ट फेरिंग्स, तीसरा पार्ट इसोफेगस, चौथी पार्ट स्टोमक, पांचवी पार्ट स्मॉल इंटेस्टाइन, छठी पार्ट लार्ज इंटेस्टाइन। अब आते हैं डाइजेस्टिव ग्लैंड्स के केस में। तो जो पहला डाइजेस्टिव ग्लैंड आपको पढ़ना है वो आपके माउथ में ही पाया जाता है, नॉन एज सेलिवरी ग्लैंड। इसको हम क्या बोलते हैं, सेलिवरी ग्लैंड, ठीक है ना। तो आपको याद रखनी है how many salivary glands are there, three pairs of salivary glands are there. तो उसमें भी आप एक ये वाला याद रखिए, parotid, parotid salivary gland, S G is for salivary gland. ये सबसे बड़ा आपका सेलिवरी ग्लैंड होता है, ठीक है ना। ऐसे तीन पाए जाते हैं सेलिवरी ग्लैंड, लेकिन इन तीनों में भी पैरोटिड सेलिवरी ग्लैंड जो होती है ये सबसे बड़ी होती है। मैं इसका लोकेशन बता देता हूं, आप अपने कान के बिल्कुल नीचे में जब छुओगे ना फेस को, तो वहां पर आपकी पाई जाती है पैरोटिड सेलिवरी ग्लैंड। और सेलिवरी ग्लैंड के अंदर से जो आपकी एंजाइम प्रोड्यूस होती है उसे हम बोलते हैं आपका सेलिवरी एमाइलेज, ठीक है ना। इसी का नाम होता है आपका सेलिवरी एमाइलेज, या इसी एंजाइम को हम एक और नाम से बोलते हैं टाइलिन। तो ये हो गया आपका पहला सेलिवरी ग्लैंड। अब आप माउथ में आपका एक ग्लैंड था सेलिवरी ग्लैंड, माउथ से थोड़ा सा नीचे मूव कीजिए, क्या आएगा, स्टोमक। तो जब स्टोमक की बात करोगे ना तो स्टोमक पे आते हैं। स्टोमक में जो ग्लैंड पाई जाती है उस ग्लैंड को बोलते हैं गैस्ट्रिक ग्लैंड, ठीक है ना, गैस्ट्रिक ग्लैंड्स। और हम लोग आगे जाके पढ़ेंगे भी गैस्ट्रिक ग्लैंड्स क्या-क्या बनाता है। तो ये प्रोड्यूस करता है एचसीएल, साथ में ये एंजाइम बनाता है, उस एंजाइम का नाम होता है पेप्सिन और रेनिन, ठीक है। मैं सारे इंपॉर्टेंट चीजें यहीं पर लिख रहा हूं ताकि इसी केवल एक चीज से आप क्या कर सकिए, ये पूरा का पूरा इसको आप पढ़ सको, ठीक है। आपको अगर पूरा पार्ट पूछा जाएगा तो इस फ्लो चार्ट से आपका पूरा पार्ट कंप्लीट हो जाएगा।
चलिए इस पे थोड़ा सा और चलते हैं। तो ये हो गया हमारा स्टोमक। स्टोमक के ग्लैंड्स को बोला जाता है गैस्ट्रिक ग्लैंड। ये बेसिकली प्रोड्यूस करते हैं एचसीएल, साथ में प्रोड्यूस करते हैं एंजाइम। एंजाइम्स का नाम होता है पेप्सिन और रेनिन। अगर स्टोमक के नीचे चलोगे तो फिर हमारी सबसे बड़ी ग्लैंड जो होती है उसको बोला जाता है लिवर, ठीक है ना, largest gland of human body. अगर आपसे पूछा जाएगा कि हमारे ह्यूमन बॉडी की सबसे बड़ी ग्लैंड कौन सी है तो लीवर है। लेकिन लीवर जो होता है, याद रखना है कि लीवर किस ग्लैंड की कैटेगरी में आता है, एक्सोक्राइन ग्लैंड। आपको याद होगा इंडोक्राइन सिस्टम जब मैं पढ़ा रहा था तो मैंने बोला था दो तरह के ग्लैंड्स पाए जाते हैं, इंडोक्राइन एंड एक्सोक्राइन। इंडोक्राइन जो होता है ये हार्मोन प्रोड्यूस करता है, लेकिन एक्सोक्राइन ग्लैंड जो होते हैं ना ये एंजाइम्स या दूसरे केमिकल प्रोड्यूस करते हैं। तो ये तुम्हारा सबसे बड़ा ग्लैंड है, लेकिन ग्लैंड का नेचर याद रखोगे सबसे बड़ा एक्सोक्राइन ग्लैंड भी है। साथ ही साथ ये प्रोड्यूस क्या करता है, तो ये प्रोड्यूस करता है बाइल, ठीक है। और ये बाइल कहाँ पर स्टोर होती है, ये बाइल स्टोर होती है गॉल ब्लैडर में, ठीक है ना, यहीं से स्टोर होगी और यहीं से निकाली जाती है। बाइल जो होता है ये किस पे काम करता है, बाइल काम करता है फैट पे, ठीक है ना। हम जब चर्बी खाते हैं या कोई भी ऑयल खाते हैं ना, तो उस ऑयल पे काम करने वाला होता है आपका लिवर, ये बाइल सॉल्ट, और बाइल को प्रोड्यूस करता है आपका लिवर। लिवर के बाद चलते हैं अगले आपके ग्लैंड पे। अगला ग्लैंड है आपका पैंक्रियाज, ठीक है। पैंक्रियाज को बोला जाता है हेट्रोक्राइन ग्लैंड। एक मिनट बेटा, हम देख रहे हैं क्या डाउट है। ओके, देखो बाबू, बाइल जूस और सॉल्ट में कोई अंतर नहीं है, कोई अंतर नहीं है। इसको ऐसे समझो, सॉल्ट अकेले तो काम कर नहीं सकता है, सॉल्ट को एक मीडियम चाहिए, तो वो जो लिक्विड मीडियम होता है ना उसे हम बाइल बोलते हैं। मतलब कि जो फ्लूइड बेस बन रहा है आपके लिवर में लिक्विड स्टेट में, उसे आपने नाम दिया है bile, and that bile contains bile salt, ठीक है ना। बाइल सॉल्ट्स आप जानते भी है ना, बाइल पिगमेंट भी पाई जाती है, सॉल्ट भी पाई जाती है। सॉल्ट जैसे कि सोडियम ग्लाइकोकॉलेट, सोडियम टोरोकॉलेट, ये सब सॉल्ट पाए जाते हैं। साथ ही साथ इसमें तुम्हारा बाइल के साथ साथ पिगमेंट भी पाया जाता है, बिलीरुबिन और बिलीवर्डिन। तो सॉल्ट समझोगे कि सिंपली सोडियम का जो सॉल्ट होता है वो बाइल के अंदर में पाया जाएगा। Bile is the liquid medium which contains salt. Salt का नाम आप याद रखो, सोडियम टोरोकॉलेट, सोडियम ग्लाइकोकॉलेट। यही अंतर है आपकी बाइल सॉल्ट और बाइल जूस में, ठीक है। पैंक्रियाज के केस में आते हैं। हेट्रोक्राइन ग्लैंड मैंने थोड़ा सा बताया था आपको जब इंडोक्राइन सिस्टम पढ़ा रहा था। तो हेट्रोक्राइन ग्लैंड हम उस ग्लैंड को बोलते हैं ना जो कि दोनों ढंग से काम कर सकता है, मतलब कि it can perform endocrine function as well as it can perform एक्जोक्राइन फंक्शन। तो ये दोनों ही काम करता है। एंडोक्राइन फंक्शन जब परफॉर्म करता है तब ये क्या बनाएगा? हार्मोन्स, ठीक है। और जब ये एक्सोक्राइन फंक्शन परफॉर्म करेगा तब ये क्या बनाएगा? एंजाइम्स, ठीक है। मैं दोनों में एक एक एग्जांपल भी लिख दे रहा हूं तो आपको, ताकि आपको एग्जांपल से क्लियर हो जाए। अगर आप हार्मोन की बात करोगे तो पैंक्रियाज से जो हार्मोन निकलती है उसमें सबसे इंपॉर्टेंट हार्मोन होती है इंसुलिन, ठीक है। इंसुलिन आप जानते भी हैं कि अगर हमारे बॉडी में इंसुलिन कम हो जाए तो वी सफर फ्रॉम शुगर, और अगर ज्यादा हो जाए तो भी दिक्कत होती है, ठीक है। तो इंसुलिन हो गया, इसके बाद ग्लाइकोजन, ग्लूकागॉन, ये दो हार्मोन प्रोड्यूस किया जाता है तुम्हारे पैंक्रियाज के द्वारा। आते हैं एंजाइम्स पे, ठीक है ना। तो एक एंजाइम का नाम है प्रो कार्बोक्सी पेप्टिडेज, ठीक है। इस एंजाइम को बनाने का काम करता है पैंक्रियाज, साथ ही साथ आपका एंजाइम बनाता है ट्रिप्सिन, ठीक है। तो ये सब एंजाइम्स भी कौन बनाएगा? तुम्हारा पैंक्रियाज बनाता है। तो देख लो पैंक्रियाज दोनों काम कर रहा है, हार्मोन भी बना रहा है, साथ में एंजाइम्स भी बना रहा है। इसी कारण से पैंक्रियाज को हमने क्या बोला है? हेट्रोक्राइन ग्लैंड बोला है। और जब आते हैं सबसे लास्ट पे, तो सबसे लास्ट का जो ग्लैंड होता है उसे हम बोलते हैं इंटेस्टाइनल ग्लैंड्स। कौन सा ग्लैंड बोलेंगे? इंटेस्टाइनल ग्लैंड्स। इसका मतलब कि स्मॉल इंटेस्टाइन में पाया जाने वाला ग्लैंड्स। तो यहाँ पर बेसिकली क्या करता है ना, इंटेस्टाइनल ग्लैंड क्या बनाते हैं? ये बनाते हैं इंटेस्टाइनल जूसेस। जूसेस मतलब कि sum total of various types of enzymes. और इसी इंटेस्टाइनल जूसेस को हम एक नाम भी देते हैं सक्कस इंटेरिकस, ठीक है ना। मतलब कि जो इंटेस्टाइन जूस इंटेस्टाइन ने प्रोड्यूस किया ग्लैंड के द्वारा, उसी जूस का एक और टेक्निकल नाम होता है सक्कस इंटेरिकस। तो this succus entericus, it is the sum total of various types of enzymes produced by intestinal gland. जैसे मैं कुछ एंजाइम के नाम बोलता हूं आपको, माल्टेज, सुक्रेज, फ्रुक्टेज, लाइपेज, ये सारे एंजाइम जो है इंटेस्टाइन के द्वारा प्रोड्यूस होते हैं, ठीक है। तो ये देखिए, ये आपकी पूरी की पूरी अगर देखोगे तो ये हमारा Digestive System का पूरा फ्लो चार्ट है जो आपके स्क्रीन में दिख रहा है। मैंने इसको थोड़ा छोटा किया है तो आप देख ही रहे हो कि इस तरफ हमने पढ़ा था एलिमेंट्री कैनल, मतलब कि पूरा का पूरा ट्यूब, और इस तरफ हमने पढ़ा है वेरियस टाइप्स ऑफ ग्लैंड, कौन कौन सा ग्लैंड पाया जाता है और वो कैसे कैसे तुम्हारा काम करता है, ठीक है। अब चलते हैं।
इसका डायग्राम देखो, बहुत ही रेयर केस में तुमसे पूछा जाएगा। डायग्राम तो बेसिकली इंपॉर्टेंट नहीं होता ह्यूमन Digestive System का, लेकिन डायग्राम से आपको ये आइडिया मिल जाता है कि कौन-कौन से पार्ट्स होते हैं और वो पार्ट्स कैसे कैसे होंगे, हम लेबल कैसे करेंगे उन सारे पार्ट्स को, ठीक है। तो मैं बहुत ही सिंपल एक डायग्राम बना रहा हूँ प्रैक्टिस के लिए, तुम लोग भी चाहो तो इसको बना सकते हो। सारे पार्ट्स आपको हम लेबल करके भी दिखा देते हैं कि कैसे कैसे हम सारे पार्ट्स को लेबल करेंगे। डायग्राम केवल देखने में ही डिफिकल्ट लगता है, एक बार प्रैक्टिस कर लोगे ना तो बहुत ही इजी डायग्राम है, ठीक है। ये देखिए, ये जो सबसे अंदर का पार्ट है ना, जिसको हम कॉइलिंग के द्वारा दिखाते हैं ना, this coiled part is the ileum part. मैंने अभी आपको बताया था कि स्मॉल इंटेस्टाइन जो होती है ये हमारे ह्यूमन Digestive System का सबसे लंबा पार्ट होता है, लेकिन उस तीनों में भी सबसे लंबा पार्ट जो होता है इलियम होता है, ठीक है। तो ये हमारी डायग्राम हो गई, सिंपल सी एक डायग्राम है। यहाँ पर इस तरफ हम लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ पर हम लोग बनाएँगे इसका पैंक्रियाज, ठीक है। पैंक्रियाज कैसा होता है, थोड़ा सा लीफ लाइक होता है। तो पहले इसका आप लोग आउटलाइन इस टाइप से बना सकते हैं, पहले केवल ये बना लीजिए और इस तरफ ऊपर से हम क्या करेंगे, इसका बनाएँगे लिवर।
चलिए ये हो गई हमारे डायग्राम कंप्लीट। अब एक एक करके ना सारा पार्ट्स को लेबल करते हैं। सबसे पहले ये देखो, यहाँ पर जो दिख रहा है आपको, this is the buccal cavity. इसका मतलब कि ये हमारे माउथ का ओपनिंग हो गया। ये जो पार्ट आप देख रहे हो, this part is the pharynx. मैंने पहले ही बोला था, pharynx is the common link between both digestive system and respiratory system. Pharynx के नीचे में ये जो आप लंबा ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर देख रहे हो, this is the food pipe. ये आपकी हो गई food pipe. In technical terms we prefer to call it oesophagus. इसे हम क्या बोलते हैं? ईसोफेगस कहते हैं, ठीक है। इसके बाद नीचे में यहाँ देख रहे हो J shaped structure, this structure is known as stomach, ठीक है। फिर ये जो लीफ लाइक स्ट्रक्चर आप देख रहे हो, this leaf like structure is known as pancreas. Pancreas के बाद इस तरफ largest gland of human body, this is known as liver. यहाँ नीचे में आ जाओगे, this is the gall bladder. Gall bladder क्या करता है? बाइल को स्टोर करके रखने का काम करेगा, ठीक है। इसके बाद यहाँ से आप देखो, इस जगह से शुरू होता है आपका स्मॉल इंटेस्टाइन, जहाँ से मैं मार्किंग कर रहा हूँ, ठीक है, या इसके थोड़े ऊपर से। अब बिल्कुल एज it is तो मैं दिखा नहीं पाऊँगा, लेकिन देखिए इसी के यहाँ से लेकर, ठीक है, मैं आपको फिर से देखिए इस जगह ध्यान दो जहाँ मैं डार्क कर रहा हूँ, इस जगह से लेकर नीचे का ये वाला पॉइंट जहाँ पर मैंने डार्क किया है, ये पूरा का पूरा जो पाइप है ना, this complete pipe is known as small intestine. इसमें यहाँ से लेकर यहाँ तक करीब करीब बारह उंगलियाँ ये लंबा होता है ड्यूडेनम, इस पार्ट को हम बोलेंगे ड्यूडेनम। फिर यहाँ से लेकर अंदर का कुछ पार्ट तक ये होता है जेजुनम, ठीक है ना। इसको हम चलो ऐसे दिखा देते हैं, मान लो इसको मैंने जेजुनम बोला। अब इस जेजुनम के बाद इधर का जो पूरा पार्ट देख रहे हो तुम, ये पूरा जो कॉइल्ड पार्ट है, this coiled part is the ileum, ठीक है। तो इसे हम बोलते हैं इन जनरल टर्म्स इसे बोला जाता है ileum, and ileum is the part of small intestine. ये स्मॉल इंटेस्टाइन का पार्ट होता है, ठीक है। इसके बाद ये जो आप पार्ट देख रहे हो, ये वाला पार्ट जो ऊपर की ओर जा रहा है, फिर ये वाला पार्ट जो ट्रांसवर्स है, फिर ये वाला पार्ट जो डाउन आ रहा है। इसके बाद नीचे पे ध्यान दोगे तो यहाँ पर आके, यहाँ पर आके ये थोड़ा सा बैंड हो जाता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर थोड़ा सा एस अल्फाबेट की तरह अपीयर होता है। इसके नीचे में ये जो देख रहे हो, this is the anus, ठीक है। और एनस के ऊपर में ये जो पोर्शन है, this is the rectum, जहाँ पर आपका अनडाइजेस्टेड फूड स्टोर होता है। ये जो पूरा देख रहे हो यहाँ से लेके ये वाला पार्ट, इस पार्ट को हम बोलते हैं लार्ज intestine, large intestine, ठीक है। और ये वाला याद रखिए, ह्यूमन के केस में लार्ज इंटेस्टाइन जहां पर आपकी टर्मिनेट होगी उस जगह में एक छोटा सा स्टॉक पाया जाता है, इसको नाम दिया जाता है वर्मी फॉर्म अपेंडिक्स, ठीक है। आप लोगों ने बीमारी का नाम भी सुना है अपेंडिसाइटिस। तो अपेंडिसाइटिस is nothing special, जब अनडाइजेस्टेड फूड बाहर निकलने के बदले हमारे अपेंडिक्स के अंदर चला जाता है ना, तो ये स्वेलअप करना शुरू होता है, फूल जाता है, और इसी के फूलने के कारण ही हमें दर्द होता है, जिसको हम बीमारी का नाम देते हैं अपेंडिसाइटिस बीमारी। तो ये देखिए, ये आपकी पूरी की पूरी डायग्राम है ह्यूमन Digestive System की, जिसमें हमने सारे पार्ट्स को इसमें एक एक करके क्या किया है, इनकॉर्पोरेट किया है। याद रखना है कि ये लिवर आपकी, अ, ग्लैंड की कैटेगरी में आएगी, पैंक्रियाज भी आपका ग्लैंड की कैटेगरी में आएगा, और कुछ ग्लैंड्स पाए जाते हैं स्टोमक में और कुछ ग्लैंड पाया जाता है स्मॉल इंटेस्टाइन में। और साथ ही साथ मैंने आपको बोला था कि हमारे माउथ में आपका तीन तरह का ग्लैंड पाया जाता है। तो बेसिकली इस ग्लैंड को हम बोलते हैं सैलिवरी ग्लैंड। एक सैलिवरी ग्लैंड पाई जाती है हमारे दोनों कान के आसपास, ठीक है ना। फिर इसके बाद एक सैलिवरी ग्लैंड पाया जाएगा आपका इस जगह हमारे जबड़े के नीचे, और एक पाया जाता है आपका हमारे दोनों जीभ के दाएं और बाएं। तो ये जो आप तीन देख रहे हो ना, फर्स्ट, सेकेंड एंड थर्ड, इन तीनों को बोला जाता है सैलिवरी ग्लैंड्स, ठीक है। तो ये पाया जाता है हमारे माउथ में, और मैंने आपको बताया भी था there are three different types of salivary gland, जिसमें कि ये वाला आप जरूर याद रखिएगा अपने नॉलेज पर्पस के लिए, parotid gland is the largest salivary gland, ठीक है। तो ये आपकी डायग्राम बिल्कुल बनकर क्लियर है। तो पहले मुझे ये बता दीजिए कि कहीं कोई दिक्कत अभी तक आपको, काइंडली एक बार मैसेज कर दीजिए। और दस मिनट, हम्म, बस हो ही गया, थोड़ा सा और। ओके, चलिए, बहुत अच्छे। अब हम लोग क्या करते हैं फटाफट, अब केवल रिएक्शंस पे ध्यान देना है, ज्यादा कुछ है नहीं। अरे मैं फ्लैट ढंग से पढ़ा रहा हूं, ठीक है ना। Let's start with the first one. थोड़ा सा वेट करोगे बाबू, थोड़ा सा पेन चेक करने दो हमको।
बकल कैविटी, ठीक है ना। इससे हम लोग शुरू करते हैं। बकल कैविटी में जो सबसे पहला पार्ट है वो इतना इंपॉर्टेंट आपका नहीं है, जो होता है आपका लिप्स या फिर इसको हम बोलते हैं लेबिया, ठीक है ना। तो सबसे पहले ह्यूमन के केस में लिप्स और लेबिया इट इज पेयर्ड। ये कैसा होता है? पेयर्ड ऑर्गन होता है, साथ ही साथ हाईली वस्कुलर, इसका मतलब कि इसके अंदर में ब्लड सप्लाई काफी ज्यादा पाई जाती है। इसी कारण से गलती से भी अगर दांत से आपका लिप्स पे चोट लगता है तो आप देखिए तुरंत ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाएगी। क्यों? क्योंकि इसमें वस्कुलर सप्लाई आपका ज्यादा है। तो ये कुछ खास होता नहीं है। लिप्स का या लेबिया का एक ही सिग्निफिकेंस है कि ये हमारे फेस के एस्थेटिक वैल्यू को, सुंदरता को बढ़ाएगा, ठीक है ना। लिप्स के अंदर चलते हैं, आपका क्या आता है? टंग। तो टंग के केस में कुछ फंक्शंस आपके पूछे जा सकते हैं कि what is this tongue. तो सबसे पहला फंक्शन होता है ना, it is the food tester. जो आप फूड का टेस्ट लेते हो ना, वो कहाँ से मिलता है? टंग से मिलता है। एक क्वेश्चन याद है आपके इस बार के एग्जाम में आया था कि हमारे नोज के अंदर स्मेल के लिए कौन सा रिसेप्टर पाया जाता है। तो बेटा सेम चीज यहाँ पर है। टंग जो फूड टेस्ट करेगा ना, वो इसलिए क्या करता है क्योंकि इसके अंदर में नर्वस रिसेप्टर पाए जाते हैं। उस रिसेप्टर का नाम होता है गस्टेटो रिसेप्टर, गस्टेटो रिसेप्टर। तो ये जो रिसेप्टर है ना, ये केवल किसके लिए होता है? टेस्ट के लिए होता है। जैसे नाक में हमारा पाया जाता है ऑल्फैक्टरी रिसेप्टर, जो स्मेल को परसीव करेगा, उसी ढंग से गस्टेटो रिसेप्टर जो होते हैं ये टेस्ट को परसीव करते हैं। Hence tongue acts as a food taster. अगर कुछ और फंक्शन आपसे पूछा जाएगा तो टंग जो होता है ये बेसिकली खाने को मिक्स करने में हेल्प करता है। That means it helps in mixing of the food with saliva. ये हमारे टीथ को क्लींस करने का काम भी करता है। Hence act as a natural toothbrush. तो कुछ फंक्शन आप इसमें और ऐड कर लीजिएगा तो वो हो जाएगा आपका टंग का फंक्शन। तीसरा आते हैं हम लोग टीथ, ठीक है ना। तो टीथ के केस में कुछ यूजफुल आपके इंफॉर्मेशन है वो हम लोग शेयर करते हैं। जब टीथ की बात करेंगे तो सबसे पहला तो हम लोग ह्यूमंस की बात कर रहे हैं, तो ह्यूमंस के केस में we use this word, humans are heterodont. Heterodont means there occurs different types of teeth to perform different functions. अलग-अलग टीथ पाया जाएगा और वो अलग-अलग टीथ जो होता है अलग-अलग फंक्शन क्रिएट करता, परफॉर्म करता है। जैसे कि सबसे पहली टीथ होती है आपकी इंसीजर। ये हम इसी सीक्वेंस में लिखेंगे क्योंकि हमारे माउथ के अंदर ये इसी सीक्वेंस में पाया जाता है। इंसीजर सबसे पहला है, दूसरा होगा आपका कैनाइन, तीसरा आपका होता है प्री मोलर, प्री मोलर और सबसे लास्ट आपका होता है मोलर। तो occurrence of four different types of teeth to perform different function is known as heterodont condition. Hetero means तो याद है ना, अभी हम लोग न्यूट्रिशन में पढ़े थे डिफरेंट, डोंट मतलब कि टीथ, डोंट वर्ड आता है डेंटाइन से जिसका मतलब टीथ होता है, मतलब कि different type of teeth to perform different function. तो चार तरह के आपके टीथ पाए जाते हैं और चारों टीथ अलग-अलग फंक्शन करता है। अब चलिए आपको हम दिखाते हैं डेंटल फॉर्मूला कैसे कैलकुलेट करते हैं, ठीक है ना। डेंटल फॉर्मूला, तो डेंटल फॉर्मूला कैलकुलेट करने के लिए ना हमको एक चीज पे ध्यान देना है। हमारा माउथ जो है इसमें आपके दो पार्ट्स हैं, मतलब कि दो जॉ है, upper jaw and lower jaw. तो इसको हम ऐसे कर लेते हैं, ये ऊपर का पार्ट दिख रहा है, ये नीचे का पार्ट, इसको आप बीचों बीच फिर से ब्रेक कीजिए। इसका मतलब कि माउथ को हमने चार पार्ट्स में ब्रेक किया है, first part, second part, third part and fourth part. Total अगर आप बत्तीस मान लेते हो, ह्यूमंस के केस में आप जानते हैं कि टीथ कितनी होती है, बत्तीस। तो इस बत्तीस को अगर हम बांटें तो जब हमने चार पार्ट में बांटा है, इसका मतलब कि हर एक पार्ट में कितना आएगा आपका, आठ, ठीक है। हर एक पार्ट में आठ आठ टीथ। तो कैसी होती है देखिए, पहला दो टीथ इंसीजर होता है, फिर आपका होता है कैनाइन, फिर दो टीथ होती है प्रीमोलर और लास्ट की तीन टीथ होती है मोलर, ठीक है ना। सेम यहाँ पर हम करेंगे, दो शुरू वाली टीथ है इंसीजर, तीसरी टीथ है कैनाइन, चौथी और पांचवी है आपकी प्रीमोलर और छठी सातवीं आठवीं है आपकी मोलर। सेम टीथ का सेट नीचे यहाँ पर पाया जाएगा और नीचे यहाँ पर पाया जाएगा। तो अगर मैं एडल्ट का फॉर्मूला निकालना चाहूँ, ह्यूमन एडल्ट का डेंटल फॉर्मूला, तो हम कैसे लिख सकते हैं इसको? इसको हम लिखेंगे इस ढंग से, two one two three by two one two three into two equal to thirty two, ठीक है। सबसे तो पहले इस चीज पे ध्यान दो कि यहाँ पर नॉर्मल मैथ वाला मत लगाना कि मैथ वाला फॉर्मूला कैसे काम कर रहा है। इस पे देखो कैसे हम लोग कैलकुलेट कर रहे हैं। ये दो जो दिखा रहा है ना, ये दो है तुम्हारा incisor teeth, I for incisor. ये जो एक है ये दिखा रहा है कैनाइन टीथ, ठीक है ना, ये है कैनाइन। ये जो फिर से दो आया है ये है तुम्हारा प्री मोलर, और लास्ट का जो तीन टीथ है ये है तुम्हारा मोलर टीथ। इस चारों के नंबर को क्या करो, प्लस करो यहाँ पर, ठीक है। टू वन टू थ्री कितना हो रहा है, दो एक तीन, दो पांच और तीन आठ, मतलब कि ऊपर वाले हाफ सेट में कितना है आठ, नीचे में भी इसको प्लस कर लो, टू वन टू थ्री ये भी होगा आठ। तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, eight by eight into two equal to thirty two. अब यहाँ पर जो है ना बाई, ये बाई नहीं है, ये भी प्लस है। इसको हम फिर से अगर जोड़ेंगे तो कितना होगा, सोलह इंटू टू इक्वल टू बत्तीस। तो यहाँ देखिए, अब इस क्वेश्चन से आप दो चीजें निकाल सकते हैं। अगर आपसे पूछा जाए कि ह्यूमन के केस में टोटल इंसीजर कितना है, टोटल कैनाइन कितना है, टोटल प्री मोलर कितना है और टोटल मोलर कितना है, बता पाइएगा क्या? मुझे लिख के भेजिए फटाफट कि ह्यूमन के केस में हमारे माउथ में टोटल इंसीजर कितना है, टोटल कैनाइन कितना है, टोटल प्री मोलर कितना है और टोटल मोलर कितना है। फटाफट भेजिए। मोलर चार, ठीक है, प्री मोलर चार है। अच्छा श्रेया, स्नेहा, आप दोनों ने मोलर चार चार लिखा है। मोलर चार चार नहीं होगा, मोलर होगा आपका आठ। प्री मोलर हाँ आठ होगा। प्री मोलर आपकी चार है, ठीक है। देखिए हम आपको क्या बताए थे, अभी डायग्राम बनाए थे ना कि हम अपने माउथ को ऐसे बना सकते हैं ना, दिखा सकते हैं ना। ये देखो, ये हमारा माउथ है, ये ऊपर का तुम्हारा पार्ट है अपर जॉ, ये लोअर जॉ, बत्तीस ही टीथ है ना। तो सिंपल कॉन्सेप्ट है कि ऊपर में कितना है सोलह, नीचे में कितना है सोलह। तो इस सोलह को हम लोग फिर से बांट दिए हैं, इसको आधा आधा कर देंगे यहाँ से, तो यहाँ पर हो जाएगा आठ, यहाँ पर हो जाएगा आठ। उसी ढंग से नीचे में आधा आधा करेंगे तो यहाँ पर आठ और यहाँ पर आठ। अब हमको एक तरफ देखना है, यहाँ अगर शुरू में दो इंसीजर है इस तरफ, तो इस तरफ भी कितना इंसीजर है दो, तो यहाँ हो गया दो, इधर हो गया दो। कैनाइन एक इस तरफ है तो एक इस तरफ भी है। प्री मोलर है दो, तो इस तरफ भी है दो। फिर मोलर है तीन, वन टू थ्री, तो यहाँ भी मोलर है वन टू थ्री। इसको क्या करो ना, इस फॉर्मूला पे ध्यान दो। देखो तुमको अगर एक एक करके नंबर निकालना है तो क्या करो, इस टू और टू को जोड़ो, ये दोनों ही इंसीजर है, तो कितना हो रहा है दो प्लस दो चार गुने दो आठ, इसका मतलब इंसीजर कितना हो रहा है आठ, ठीक है।